Love Sonia co produce and directed by Tabrez Noorani, starring Mrunal Thakur, Adil Hussain, Anupam Kher, Rajkummar Rao, Manoj Bajpayee, Sai Tamhankar, Freida Pinto, यानी सारे टैलेंटेड एक्टर्स को चुन चुन कर फ़िल्म में लिया गया है। और इतने सारे टैलेंटेड एक्टर्स एक साथ एक ही फ़िल्म में शायद ही हमें कभी किसी फ़िल्म में देखने को मिलते हैं, लेकिन Love Sonia की वजह से ये पॉसिबल हुआ है। ये कहानी है सोनिया जो कैरेक्टर प्ले किया है मृणाल ठाकुर ने और प्रीति की। सोनिया अपनी बहन प्रीति से जान से भी ज़्यादा प्यार करती है, लेकिन उनके कर्ज में डूबे किसान पिता अपनी ही बेटी प्रीति को गांव के ठाकुर के हाथों वैश्यालय में बेच देते हैं। इसके बाद में सोनिया किस प्रकार से अपनी बहन को वापस लाने के लिए खुद इस दलदल में उतरती है। सोनिया की प्रीति को वापस लाने की इसी कोशिश को, इसी हृदयद्रावक कहानी को इस फिल्म में हमें दिखाया है। सेक्स ट्रेड नेटवर्क या फिर ह्यूमन ट्रैफिकिंग पर बनी हुई ये मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा टेरिफिक और दिल दहलाने वाली फिल्म है। इस फिल्म को मैं एक अल्टीमेट सिनेमेटिक एक्सपीरियंस कहूँगा, लेकिन ये फिल्म हर किसी के लिए नहीं है, हर कोई इस फिल्म को एंजॉय नहीं कर सकता है, क्योंकि फिल्म बहुत ज़्यादा डार्क है और इंटेंस है। फिल्म में कई सारे सीन्स ऐसे हैं जो हम खुली आंखों से देख नहीं पाते हैं। वो सीन्स देखना सच में बहुत ज़्यादा कठिन था। मैं खुद कई बार अपनी आंखों के सामने ऐसे हाथ लाकर अपना चेहरा साइड में कर रहा था। इतना ज़्यादा, इतनी ज़्यादा भयानक है फिल्म में कुछ सीन्स, वो रियलिटी सच में देखी नहीं जाती हमसे। यानी थिएटर में एसी में बैठकर भी हम ये सच्चाई देख नहीं पाते। तो सोचिए जो इस इन सब बातों से खुद गुजरे हुए हैं या जो इन सब बातों को खुद सह रहे हैं, उन पर क्या गुजरती होगी। ये सारी बातें सच में कल्पना से परे है। मृणाल ठाकुर ने फिल्म में एक्सेलेंट परफॉर्मेंस दिया है। उसका बहन के लिए प्यार, दर्द से चीखना, अपनी बहन को ढूंढने के लिए सारे अत्याचारों को चुपचाप सहन करना, उसकी वो तकलीफ, उसका वो दर्द हम खुद अपने अंदर महसूस कर पाते हैं, यानी हम उस कैरेक्टर पर यकीन कर पाते हैं। इस प्रकार से मृणाल ठाकुर ने इस फिल्म में नेचुरल परफॉर्मेंस दिया है। उसके बाद में मनोज वाजपेयी ने फैजल का रोल प्ले किया है, जो उस वेश्यालय का मालिक होता है। ये कैरेक्टर आपके अंदर दहशत पैदा करेगा। वो मनोज वाजपेयी थे ही नहीं फिल्म में, वो किसी राक्षस की तरह फिल्म में लग रहे थे। इस कैरेक्टर की हैवानियत आपको इसी बात से पता चल जाएगी कि केवल एक सिगरेट के लिए वो सोनिया को एक बूढ़े आदमी को बेच देता है, वो भी ये कहकर कि भाई सील नहीं तोड़ना है, बैकडोर से एंट्री है केवल। और फिर सोनिया पीछे चीखती रहती गाड़ी में और वो आराम से बैठकर सिगरेट पीता है। यानी वो सीन सच में हमें अस्वस्थ कर देता है, परेशान कर देता है कि यार कैसे लोग होते हैं, और इस सच्चाई से हम अपना मुंह नहीं फेर सकते। सई ताम्हणकर इस फिल्म में एक ऐसी महिला का रोल प्ले कर रही है जो गांव की कुंवारी लड़कियों को, बच्चियों को मुंबई लाकर फैजल के पास में बेच देती है। ऋचा चड्ढा इन सारी बच्चियों को फैजल के साथ में मैनेज करने का काम करती है। उसके भी पास्ट के बारे में हमें फिल्म में जानने को मिलता है। फ्रेडा पिंटो वहीं पर एक सेक्स वर्कर है, लेकिन लंबे समय तक वहां रहने के कारण वो भी अंदर से कठोर बन चुकी है। उसे प्यार की भूखी दिखाया है। वो सोनिया के साथ में बहन का रिश्ता तो जोड़ना चाहती है, लेकिन जब ऐसा नहीं हो पाता है तो उसका भी गुस्सा बेकाबू हो जाता है।
उसके बाद में राजकुमार राव, उनको एक एनजीओ में काम करते हुए दिखाया है जो इस प्रकार की नाबालिग बच्चियों को इस नरक से छुड़ाने का काम करते हैं। और आदिल हुसैन जी के बारे में तो आपको पता ही होगा, वो एक कर्ज में डूबे किसान का रोल प्ले कर रहे हैं, सोनिया और प्रीति इनके पिता का। और इन सभी कैरेक्टर्स के साथ में डायरेक्टर ने फिल्म में पूरी तरीके से न्याय किया है। इतने सारे टैलेंटेड एक्टर्स है फिल्म में, इतने सारे सपोर्टिंग कैरेक्टर्स हैं, लेकिन फिर भी कहीं पर भी मुझे ऐसा नहीं लगा कि यार किसी कैरेक्टर के साथ में अन्याय हुआ है। इन सारे कैरेक्टर्स के अंदर के अलग अलग इमोशंस के लेयर्स हमें देखने को मिलते हैं। इतने संक्षेप में इन कैरेक्टर्स को डेवलप किया है, लेकिन फिर भी फिर भी इन सभी कैरेक्टर्स को मुझे पूरी अच्छी तरीके से जानने को मिला, समझने को मिला। इतना प्रॉपर वे में इन सबको बिल्ड किया गया है इन कैरेक्टर्स को। फिल्म के फर्स्ट एक्ट में इन सारे कैरेक्टर्स से हमारी पहचान कराई है, स्टोरी का बेस तैयार किया गया है। यानी सोनिया और प्रीति, इन दोनों बहनों के बीच का प्यार, उनके कर्ज में डूबे परेशान और निर्दयी पिता, कैसे वो अपनी ही बेटी प्रीति को बेच देते हैं। इसके बाद में सोनिया किस प्रकार से प्रीति की खोज में निकलती है, कैसे वो वैश्यालय तक पहुंचती है, ये सारी बातें फिल्म के फर्स्ट एक्ट में दिखाई है। सेकंड एक्ट में सोनिया का प्रीति को खोजना, उसकी इस मजबूरी का वहाँ पर किस प्रकार से फ़ायदा उठाया जाता है, इस वैश्यालय से हमारी पहचान कराई जाती है, वहाँ के कैरेक्टर से हमें इंट्रोड्यूस कराया जाता है। इसके बाद में वर्जिन लड़कियों के डील के लिए फैजल किस प्रकार से परेशान रहता है, सोनिया की कभी भी खत्म न होने वाली परेशानियाँ, इंटरनेशनल सेक्स ट्रेड, ये सारी बातें हमें सेकंड एक्ट में देखने को मिलती है। और थर्ड एक्ट में सोनिया का इस नरक से निकलने की कोशिश करना। फिल्म का फर्स्ट और सेकंड एक्ट हमें परेशान करता है, अस्वस्थ करता है और ये पूरा पार्ट बहुत ही ज़्यादा इंटेंस है। लेकिन जो थर्ड एक्ट है फिल्म का, वो मुझे थोड़ा सा खींचा हुआ लगा और स्लो लगा, उसे थोड़ा सा शॉर्ट किया जा सकता था। इस फिल्म की एक और बात जो मुझे बहुत पसंद आई वो है कुछ बातों का सांकेतिक रूप में उपयोग करना। जैसे कि फिल्म की शुरुआत में सोनिया का एक दोस्त दिखाया है अमर, जो सोनिया का लव इंटरेस्ट भी होता है। वो एक तितली को पकड़कर बोतल में बंद कर देता है। अभी जो बोतल में बंद तितली है उसे इस ह्यूमन ट्रैफिकिंग में फंसी हुई बच्चियों के प्रतीक के रूप में दिखाया है। अमर फिल्म की शुरुआत में कहता भी है कि भाई ये जो तितली है ना, वो शुरुआत में बोतल से बाहर निकलने के लिए बहुत फड़फड़ाती है, लेकिन बाद में वो इस बोतल को ही अपना घर मान लेती है। और फिल्म के एंडिंग में सोनिया जो प्रीति के लिए खत लिखती है, वो खत कोई केवल प्रीति के लिए नहीं था, जो भी ऐसी लड़कियां हैं, बच्चियां हैं जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग में फंसी हुई है, वो खत उन सभी के लिए था। उन सभी को वहाँ से बाहर निकलने की प्रेरणा वो खत देता है। और उसी खत के एंडिंग में सोनिया लिखती है Love Sonia, और यही फिल्म का नाम है। तो इस प्रकार से इस खत का या फिर तितली का सांकेतिक रूप में उपयोग करना मुझे बहुत पसंद आया। फिल्म में कुछ न्यूड सीन्स भी है जो बस कुछ फ्रिक्शन ऑफ सेकंड के लिए फिल्म में दिखाए हैं और वो उस जगह की रियलिटी दिखाने के लिए फिल्म में दिखाए गए हैं। इसके बाद में फिल्म में कहीं पर भी कोई ज़बरदस्ती के न्यूड सीन्स या स्क्रीन शो नहीं किया गया। एक बात जो मुझे इस फिल्म में समझ में नहीं आई या पता नहीं चली वो ये कि कुछ गालियों को फिल्म में म्यूट क्यों किया गया था, यानी कुछ गालियां हमें सुनाई देती है, फिल्म में कुछ न्यूड सीन्स को भी सेंसर बोर्ड ने अप्रूव किया है, तो आखिर सिलेक्टिव गालियों को ही गालियों को ही क्यों म्यूट किया गया था, यही बात मुझे फिल्म में समझ में नहीं आई। तो अगर आप एक डार्क, इंटेंस ऐसी रियलिस्टिक फिल्म देखना चाहते हैं तो आप इस फिल्म को बिल्कुल मिस मत करना। मैं इस फिल्म को दूंगा नाइन आउट ऑफ टेन स्टार्स। दोस्तों अगर आपने फिल्म देखी तो आप इस फिल्म के बारे में क्या सोचते हैं मुझे आप नीचे कमेंट में जरूर बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर करिए। ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।